Friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे मटर के पकोड़े। बहुत ही क्रिस्पी पकोड़े बन के रेडी होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। तो यहाँ पर मैंने एक कप उबला हुआ मटर ले लिया है। अभी इसको हम रफली चॉप करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चॉपर ले लिया है। चॉपर से मैंने इसको दरदरा सा इसको मैंने चॉप कर लिया है। आप चाहे तो इससे आप ग्राइंडर जार में, मिक्सी में भी इसको ऐसे दरदरा सा पीस सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने पीस लिया है। कुछ बड़े-बड़े टुकड़े हैं और कुछ अच्छे से पीस गए हैं, कट गए हैं। तो इस तरीके से होना चाहिए। अब इसमें हम डालेंगे एक प्याज। प्याज को मैंने इससे लंबा स्लाइस में कट कर लिया है और एक मुट्ठी धनिया का पत्ता हम डाल देंगे। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ ये कूटा हुआ अदरक, लहसुन और मिर्ची का पेस्ट कूटा हुआ मैंने लिया है। और यहाँ पर हम डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी का पाउडर, हाफ टी स्पून यहाँ पर नमक डाल देंगे। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले लीजिए। और यहाँ पर मैंने अजवाइन डाल रही हूँ हाफ टी स्पून। इन चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको अच्छी तरह से यहाँ पर मिक्स कर लिया। अभी यहाँ पर मैंने लिया है बेसन। बेसन मैंने पाँच से छः टीस्पून लिया है और इसको हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक ही बार नहीं डालना है। और यहाँ पर मैंने वन टीस्पून राइस फ्लोर डाल दिया। इससे बहुत अच्छा सा क्रिस्पीनेस आता है। ये आपके पास नहीं है तो आप इसके बदले कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर सकते हैं। अब इन चीज़ों को सूखा ही हम इसको मिक्स कर लेंगे, क्योंकि मटर उबले हुए हैं तो थोड़ा सा नमी रहता है, तो उसी से हम इसको मिक्स कर लेंगे। अगर आपको बहुत ज़्यादा ड्राई लग रहा है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा पानी छिड़क सकते हैं और अच्छे से बाइंडिंग होने तक इसको मिक्स करेंगे। तो ये बचा हुआ बेसन भी मैंने सारा ऐड कर लिया। तो यहाँ पर पूरे पाँच से छः टीस्पून बेसन यहाँ पर मैंने ऐड कर लिया हूँ। और ये देखिए आसानी से यहाँ पर बाइंडिंग हो रहा है। अगर आपका ये अच्छा से बाइंडिंग नहीं हो रहा है तो आप थोड़ा सा और बेसन डाल लीजिए। अगर ड्राई लग रहा है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा पानी छिड़क सकते हैं। तो ये रेडी हो गया है। अब इसको हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। तो अभी इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर क्रिस्पी ब्राउन होने तक इसको फ्राई करना है। तो कढ़ाई में जितना आया मैंने यहाँ पर डाल दिया और इसको बीच-बीच में ऐसे पलटते रहेंगे, कंटिन्यूअसली इसको चलाना नहीं है। तो इसको हल्का सा ब्राउन कलर आने तक पकाएँगे। तो यहाँ पर देखिए क्रिस्पी हो गया है अच्छी तरीके से और ब्राउन कलर भी आ गया है। तो इसको हम निकाल लेंगे। आप चाहे तो इसको टिश्यू पेपर में भी निकाल सकते हैं। और बचे हुए मटर को भी इस, इस तरह से मैंने फ्राई कर लिया और इसको भी लो टू मीडियम फ्लेम पर क्रिस्पी होने तक और ब्राउन कलर होने तक फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा और कसर बाकी है, ये ब्राउन कलर और थोड़ा सा होगा तो इसको हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दोनों पेज को फ्राई कर लिया और देखिए कितना क्रिस्पी ये मटर के पकोड़े बन के रेडी हुए हैं। आप इसको सॉस के साथ या फिर ग्रीन चटनी, इमली की चटनी के साथ भी इसको सर्व कर सकते हैं। ऊपर से थोड़ा सा काला नमक और चाट मसाला छिड़क लीजिए और ये क्रिस्पी मटर के पकोड़े बन के रेडी हो गए हैं। बहुत ही आसान सा रेसिपी है, आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए। अगर रेसिपी पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब से ज़रूर कीजिएगा। Thank you.